नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि पिछली कुछ वीडियोस से मैं आपको बता रहा हूं कि कुंडली देखते वक्त हमें क्या-क्या चीजें देखनी चाहिए जिससे प्रेडिक्शन करने में आसानी। तो मैंने बहुत सी चीजें आपको बताई कि क्या-क्या देखें। उसके अलावा मैंने डिफरेंट प्रश्न आपको बताए कि जातक जब आपके पास आता है तो आपसे डिफरेंट प्रश्न पूछता है, उस प्रश्न के उत्तर कैसे देने हैं ये भी मैंने आपको बताया कि किस तरीके से चंद्रमा का गोचर देखें या किस तरीके से सूर्य का गोचर देखें या किस तरीके से अष्टक वर्ग का गोचर देखें, उसके हिसाब से बताएं कि कैसे रिजल्ट मिलेंगे। आज भी मैं इंपॉर्टेंट प्रश्न उत्तर लेकर आया हूं और साथ ही साथ मैं कुछ बहुत अच्छे सूत्र भी लेकर आपको बता रहा हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र होते हैं, जिनका ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। कुंडली के अंदर क्या चीज, क्या सूत्र होते हैं। कई बार क्वेश्चन आता है कि मुझे अचानक धन कब मिलेगा। ये क्वेश्चन कई बार आता है जातक की तरफ से कि साहब मुझे धन कब मिलेगा। तो अब धन कब मिलेगा ये तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट सी बात है, लेकिन कैसे पता लगाएं कि धन कब मिलेगा? तो उसके लिए एक चीज ये देखिए, जब राशि का अधिपति यानी राशि का स्वामी और नवांश अधिपति नवांश का स्वामी गोचर में युति करेंगे तो उस ग्रह के भाव एक्टिव हो जाएंगे और अचानक लाभ की दरकरार होगी। जैसे मान लिया आपको लाभ चाहिए कि अचानक लाभ कब मिलेगा आपको, तो आप ये देखें ग्यारहवें भाव का स्वामी किस राशि और उसका स्वामी कौन। तो ग्यारहवें भाव का स्वामी आपने देखा, भाई देखा आपने ग्यारहवें भाव का स्वामी बुध है, सपोज कीजिए। बुध किस राशि में गया है, बुध मान लिया मेष राशि में गया, उसका स्वामी कौन है, मंगल। तो मंगल को नोट कर लीजिए अपने पास। फिर देखिए उसका नवांश अधिपति कौन है, यानी ग्यारहवें भाव का स्वामी किस नवांश में है, वो नवांश देख लीजिए। फिर उस नवांश का स्वामी देख लीजिए, मान लिया वो नवांश में है मकर के, उसका स्वामी देखिए कौन हुआ, शनि हुआ। तो मंगल और शनि दो ग्रह आपके पास आ गए। ये दो ग्रह गोचर में जब भी एक साथ आएंगे तो अचानक धन की प्राप्ति होगी, क्योंकि मंगल तो पैंतालीस दिन में एक भाव चेंज करता है, शनि तो एक भाव में ढाई साल रहता है, हम जानते हैं एक राशि में ढाई साल रहता है, लेकिन मंगल चेंज करता रहता है। तो मंगल शनि का गोचर में मिलना जाहिर सी बात है कि बिल्कुल हो सकता है। तो जब भी ये दोनों मिलेंगे तो धन की प्राप्ति। तो आप समझ गए होंगे कि जिस भी भाव के रिजल्ट के बारे में आप बात कर रहे हैं वो भाव कब एक्टिव, वो भाव जब एक्टिव होगा जब कोई सा ही भाव हो, चाहे वो चौथा भाव हो, चाहे पांचवा भाव हो, चाहे छठा भाव हो, वो कब एक्टिव होगा? बिना दशा के। बिना दशा के वो एक्टिव जब होगा जब उस भाव का स्वामी जिस राशि में बैठा है उस राशि का स्वामी वो नोट कर लीजिए। फिर उस भाव का स्वामी जिस नवांश में बैठा है उस नवांश का स्वामी वो नोट कर लीजिए। जब दोनों गोचर में एक दूसरे से मिलते हैं तो वो भाव एक्टिव हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र है और ये आपको याद रखना है। जगन्नाथ भसीन जी का सूत्र है, शायद I think C S Patel ji का सूत्र है ये। सी एस पटेल जो बहुत बड़े ज्योतिष रहे हैं उनका सूत्र है और बहुत इंपॉर्टेंट है। कई जगह मैंने इसको लगाया है तो ये लगता है। इसके बाद आते हैं कि पिता बहुत बीमार है, कोई पूछता है क्या मृत्यु की संभावना है, ऐसा कोई पूछ रहा है। अब इसमें क्या देखे साहब, पिता बहुत बीमार है, क्या संभावना है, मृत्यु की संभावना है या क्या संभावना है? तो उसके लिए देखिए कि एट्थ भाव का स्वामी, आठवें भाव का स्वामी जिस राशि में हो उसका स्वामी, यानी आठवें भाव का स्वामी मान लिया मकर राशि में है तो उसका स्वामी कौन हुआ? शनि। तो उसका स्वामी या आठवें भाव का स्वामी जिस नवांश में हो उसका स्वामी, नवांशाधिपति जो पीछे हमने बताया था भाई आठवें भाव का स्वामी आपका मकर राशि में है तो उसका स्वामी कौन हुआ? शनि हुआ। शनि आपने नोट कर। या आठवें भाव का स्वामी जिस नवांश में है डी नाइन चार्ट में, वो नवांश मान लिया मेष का है तो उसका स्वामी कौन हुआ? मंगल। तो दो ग्रह आप पे आ गए, शनि और मंगल। उन दोनों में से बलवान कौन है ये देखिए, शनि और मंगल में से बलवान कौन सा ग्रह है वो आप चेक कर लीजिए। फिर आप ये देखिए बलवान कहाँ से देख सकते हैं, आप षडबल से भी देख सकते हैं और आप कुंडली से भी देख अंदाजा लगा सकते हैं कौन सा ग्रह बलवान है। इसी प्रकार से जब बलवान ग्रह की दशा हो, वो कहते हैं जब बलवान ग्रह की दशा हो, उन दोनों में जो बलवान है शनि में से और मंगल में से, और गोचरवश जुपिटर आ जाए कहाँ, आठवें भाव का स्वामी जिस राशि में है या जिस नवांश में है उसके त्रिकोण पर, तो मृत्यु होती है। ये फॉर्मूला आपको याद रखना चाहिए। फिर दोबारा से सुन लीजिए, आठवें भाव का स्वामी जिस राशि में हो या जिस नवांश में हो, दोनों के स्वामी नोट कर लीजिए। जिस राशि में हो उसका स्वामी नोट कर लीजिए, जिस नवांश में हो उसका स्वामी नोट कर लीजिए। उन दोनों में से बलवान ग्रह कौन है ये देखिए, और उस बलवान ग्रह की दशा हो वह जुपिटर गोचर वश आए, कहाँ आए जुपिटर, उस बलवान ग्रह की तो दशा होनी चाहिए दोनों में से। और बृहस्पति गोचर में कहाँ आए, आठवें भाव का स्वामी जिस राशि में है या जिस नवांश पे है उस नवांश पे या उस राशि में आ जाए या उसके त्रिकोण में आ जाए तो मृत्यु की संभावना है, पिता की मृत्यु की संभावना। इसी प्रकार से लग्न से बाईसवें द्रेष्काण का स्वामी देखिए, या लगन जिस द्रेष्काण में है उसका स्वामी देखिए, दोनों में बलवान कौन है वो लगाइए आइडिया। लगन से बाईसवें द्रेष्काण का स्वामी देखिए या लगन जिस द्रेष्काण में है उसका स्वामी देखिए, उन दोनों में बलवान ग्रह चूज कर लीजिए कौन सा है। उस बलवान ग्रह की दशा हो और जुपिटर गोचर में आए कहाँ, आठ है जिस राशि में हो या त्रिकोण जिस नवांश में हो उससे गोचर पे अगर आ जाए तो वो आपका बहुत अच्छा रहता है और उसके इससे आपके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलते हैं। ये पिता की मृत्यु की संभावना के बारे में रिजल्ट्स बताए गए। फल कैसे मिलते हैं ये भी बड़ा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, भाई भाई हमें फल कैसे मिले। सपोज कीजिए कि मेरा बारहवें भाव का स्वामी दूसरे भाव में चला या दूसरे भाव का स्वामी बारहवें भाव में चला, तो कैसे फल? आप सिंपल ये समझिए कि ग्रह जहां जाता है या जहां जहां देखता है वहां के फल करता है, और कहां से करता है, अपने भाव, अपने स्वामित्व वाले भाव को सोर्स बना। कैसे? अगर बारह भाव का स्वामी दूसरे भाव में गया तो दूसरे भाव के फल करेगा, यानी धन देगा। धन कहां से देगा? बारहवां भाव विदेश का भाव होता है तो विदेश से धन। इसको इस तरह भी समझ। आल दो फॉर्मूला ये है कि छठे आठवें बारहवें भाव के स्वामी जिस भी भाव में जाएंगे उस भाव की हानि करेंगे, लेकिन उसका उल्टा अर्थ भी आपको लेना चाहिए जिससे कि आपको मालूम चल जाए। उल्टा अर्थ मैंने कहने का मतलब मेरा ये है कि उल्टा अर्थ नहीं, एब्सोल्युटली उसका मतलब ये है कि उसमें से वो भी चीज निकालनी चाहिए आपने कि वो इंटरनली क्या कहना, वो ये कहना चाहता है कि भाई बारह भाव का स्वामी, बारहवां भाव विदेश का भाव, वो दूसरे भाव में गया तो धन मिलेगा तो विदेश से, और अगर विदेश से नहीं है तो धन की हानि होगी, कुटुंब परिवार में झगड़े रहेंगे। सिंपल सी बात है, क्योंकि बारहवें भाव का स्वामी वहां पर गया। इसी प्रकार दूसरे भाव का स्वामी बारहवें भाव में चला गया, तब तो बारहवें भाव में गया तो खर्चा कराएगा, बारहवां भाव खर्चे का भाव होता है। कहाँ से खर्चा कराएगा? आपकी जमा पूंजी, क्योंकि आपकी जमा पूंजी दूसरे भाव से देखते हैं तो वहां से खर्चा कराएगा। तो इस तरीके से हम लोग देखते हैं। अब सपोज कीजिए आठवें भाव का स्वामी पांचवें भाव में चला गया, अगर इसको हम उस तरह से देखें कि भाई आठवें भाव का स्वामी है, अब पांचवें भाव में गया, तो हम कहेंगे भाई हायर एजुकेशन में और संतान में हानि हो सकती है, संतान में परेशानी। इसका पॉजिटिव क्या है? आठवें भाव का स्वामी पांचवें भाव में गया तो इंटेलिजेंस भी देगा। कहां से देगा? आठवें भाव से, अर्थात रिसर्च से या ज्योतिष से। तो आपको ये भी सोचना है कि दुष्भाव का स्वामी जो है उसने हानि तो करनी है, लेकिन उसके अंदर जो पॉजिटिव चीजें हैं वो भी वो देता है। तो आठवें भाव का स्वामी पांचवें भाव में गया तो वो इंटेलिजेंस तो देगा, कहां से देगा? अगर आप रिसर्च करेंगे, अगर आप ज्योतिष पढ़ेंगे तो आपके चीजों को वो बढ़ाए। तो ये भी आपको देखना है। आठवें भाव का स्वामी नवे भाव में चला गया, किसी ने कहा साहब मेरे तो आठवें भाव का स्वामी नवे भाव में, तो भाग्य हानि हो गई। ठीक है, आठवें भाव का स्वामी नवे भाव में गया तो भाग्य की हानि होगी, पर ससुराल के सारे भाग्य में प्रगति होगी, क्योंकि आठवां भाव ससुराल का भाव हो। तो भाग्य अगर बढ़ाएगा तो कहां से बढ़ाएगा? यहाँ का स्वामी है, यानी आठवें भाव से। आठवां भाव किसका है? ससुराल का भाव है, तो ससुराल के भाव से भाव भाग्य बढ़ाएगा। दोनों अर्थ हुए उसके कि आठवें भाव का स्वामी नवे भाव में गया तो भाग्य की हानि करी, क्योंकि छठे आठवें बारहवें भाव के स्वामी जिस भाव में जाते हैं उस भाव की हानि कर। साथ ही चूंकि नवे भाव का रिजल्ट भी आठवें भाव के स्वामी ने देना है, अगर हम ये कहें भाग्य बढ़ना है जी तो कैसे बढ़े? तो बढ़ना है तो ससुराल के सारे भाग्य में प्रगति होगी। तो इस तरीके से हम लोग कुंडलियों को देख और इसका अर्थ निकालते हैं। तो किसी भी भाव से आठवें का स्वामी कहीं गया, छठे का स्वामी कहीं गया, बारहवें का स्वामी गया, तो हमेशा यही नहीं सोचना चाहिए कि इसकी हानि हो गई, लेकिन हमें यह भी देखना चाहिए कि उससे कैसे पॉजिटिव भी प्रेडिक्शन हो। ये भी ज्योतिष में पॉजिटिव प्रेडिक्शन का बहुत ध्यान। तो आशा करता हूं आपको समझ आया होगा। समझ को आया तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा एक जरूरी सूचना है कि हम लोग नवंबर के महीने में एडवांस astrology की क्लास स्टार्ट करने, आप लोग में से जो भी इंटरेस्टेड वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री।